हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी टिप्स पर। आज हम करेंगे speedy currentaffair's वार्षिकांक 2021 का जो लेटेस्ट एडिशन वाला बुक है उसको, उसमें हम लोग current affairs का oneliner कलेक्शन जो है, oneliner प्रश्नोत्तर संग्रह है, कब से कब तक, सितंबर 2020 से 1 अगस्त 2021 तक का सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है। आप केवल और केवल क्या करना है, आपको पूरा जो वीडियो है, पूरा वीडियो आपको केवल ध्यान से सुन लेना है, तो आपको पूरी की पूरी oneliner याद हो जाएगी। और आप किसी भी अगर एग्जाम में बैठते हैं, किसी भी प्रतियोगी वनडे एग्जाम में बैठ रहे हैं, तो आपको यहाँ से ज़रूर फ़ायदा होगा। तो आप स्टार्ट, हम मैं आप अपने सेशन को स्टार्ट करता हूँ। और स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूँ कि पूरी की पूरी speedy यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए डिस्कस करूँगा। तो आज हम लोग करेंगे current affairs प्रश्नोत्तर संग्रह oneliner, ठीक है, oneliner करेंगे। इसके बाद objective फॉर्म में भी वस्तुनिष्ठ current affairs है उसको हम लोग कवर करके, और जो टॉपिक वाइज current affairs है जैसे कि खेल परिदृश्य है, नवीनतम पुस्तकें एवं लेखक है, महत्वपूर्ण दिवस, उसके थीम, महत्वपूर्ण सम्मेलन समारोह, तो जितने भी इसमें दिए गए हैं टॉपिक वाइज current affairs, इसको भी अच्छे से डिस्कस कर दूंगा। आप केवल इसको सुन लीजिए ध्यान से, आपको पूरी की पूरी याद हो जाएगी, इसकी गारंटी है। आप दो या तीन बार इसको सुन लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं current affairs प्रश्नोत्तर संग्रह को और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। 1 सितंबर 2020 को ऑनलाइन शतरंज ओलंपियाड 2020 का संयुक्त विजेता किसे घोषित किया गया? तो इसका सही जवाब है भारत और रूस। 1 सितंबर 2020 को की गई घोषणा के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम कहाँ बनेगा? तो दुनिया का सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम बनने जा रहा है गुजरात में। ये कब की का घटना है? 1 सितंबर 2020 का ये प्रश्न है। तो हम लोग 1 सितंबर 2020 से कर रहे हैं। आपको एक बार मैं फिर से बता दूं, केवल आप ध्यान से इस वीडियो को आंख बंद करके आप कहीं जा रहे हैं या फिर आप ट्रेन में ट्रेवल कर रहे हैं, बस पे जा रहे हैं या फिर खाली टाइम में बैठे हैं, तो आप इसे सुन सकते हैं। चलिए देखते हैं 1 सितंबर 2020 को किस मंत्रालय द्वारा यानी कि किस मिनिस्ट्री द्वारा वाटर हीरोज प्रतिस्पर्धा 2.0 का शुभारंभ किया गया। सही जवाब जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा, जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा ऐसा किया गया है। 2 सितंबर 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सिविल सेवा क्षमता के विकास के लिए किस कार्यक्रम को मंजूरी प्रदान की है? तो सही जवाब है मिशन कर्मयोगी। 2 सितंबर 2020 को किस विषय के साथ दुनिया भर में विश्व नारियल दिवस मनाया गया? तो विश्व नारियल दिवस मनाया जाता है 2 सितंबर को।
विश्व नारियल दिवस 2 सितंबर को मनाया जाता है। और 2020 में चूंकि हम लोग कर रहे हैं सितंबर 2020 से अगस्त 2021 तक को, तो हम लोग सितंबर 2020 में जो विश्व नारियल दिवस वर्ल्ड कोकोनट डे था 2 सितंबर को मनाया जाता है। इसकी थीम रही थी invest in coconut to save the world, to save the world. उसके बाद भारत की प्रथम किस महिला कार्डियोलॉजिस्ट का निधन हो गया? Doctor S Padmavati. तो आपसे इस तरह से भी पूछ लिया जा सकता है कि जो प्रथम महिला कार्डियोलॉजिस्ट थी भारत की, कौन थी? Doctor S Padmavati. या फिर आपको नाम दे दिया जाएगा डॉक्टर एस पद्मावती किस फील्ड से रिलेटेड है, तो आपको बताना है ये एक कार्डियोलॉजिस्ट है थी, ये एक डॉक्टर थी, प्रथम महिला कार्डियोलॉजिस्ट, ठीक है। उसके बाद है 3 सितंबर 2020 को भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर कम कौन बनी? तो 3 सितंबर 2020 को भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर बनने वाली थी एम वीरालक्ष्मी। एम वीरालक्ष्मी याद रखेंगे, भारत की, आपको केवल इतना याद रखना है, डेट याद नहीं रखना है। भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर कौन बनी? एम वीरालक्ष्मी। आगे देखते हैं, नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की पहली महिला निदेशक कौन बनी? इसको भी आपको इतना ही याद रखना है, पहली महिला निदेशक बनी उषा पाढ़े। नागरिक उड्डयन सुरक्षा bureau, civil aviation security bureau जो है उसकी पहली महिला डायरेक्टर बनी उषा पाढ़े। वहीं देखिए, कौन सा केंद्र शासित प्रदेश one nation one ration card योजना में शामिल हुआ 3 सितंबर 2020 को? तो जो लद्दाख और लक्षद्वीप है, one nation one ration card योजना में शामिल होने वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है, कब शामिल हुआ? 3 सितंबर 2020 को। 3 सितंबर 2020 को ऊर्जा प्रबंधन में उत्कृष्टता के लिए नेशनल एनर्जी लीडर अवार्ड किसने जीता? तो ऊर्जा प्रबंधन यानी कि एनर्जी मैनेजमेंट में अपना मतलब अच्छा प्रदर्शन के लिए, उत्कृष्टता के लिए नेशनल एनर्जी लीडर अवार्ड जीतने वाला जो है वो है हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। 3 सितंबर 2020 को चर्चित जम्मू कश्मीर की 5 आधिकारिक भाषाएं कौन सी होगी? तो अब जम्मू कश्मीर की जो आधिकारिक भाषाएं हैं वो 5 कौन सी हैं? उर्दू, अंग्रेजी, डोगरी, कश्मीरी, हिंदी। उर्दू, अंग्रेजी, डोगरी, कश्मीरी, हिंदी। तो आपको 5 भाषाएं अब जानकारी होनी चाहिए। 3 सितंबर 2020 को ब्रिक्स के संस्कृति मंत्रियों की 5वीं बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो जो ब्रिक्स का संस्कृति मंत्रियों की 5वीं बैठक हुई उसमें भारत की ओर से प्रतिनिधित्व करने वाले थे प्रहलाद सिंह पटेल। प्रहलाद सिंह पटेल। 4 सितंबर 2020 को 48वां world open online chess tournament किसने जीता? 4 सितंबर 2020 को 48वां यानी कि 48 नंबर वाला जो world open online chess tournament हुआ, और ये भी पूछा जा सकता है कि कौन से 48वां था, 47वां था, 50वां था, तो आपको बताना होगा 48वां world open chess online chess tournament जो हुआ उसको जीता भारत के पी इयान ने, भारत के पी इयान। तो यहाँ से आपको ये भी जानकारी रखनी होगी कि जो पी इयान है ये किस खेल से रिलेटेड है, किस खेल से संबंधित है, तो आपको बताना होगा चेस से, ठीक है। इस तरह से भी क्वेश्चन बन जाता है।
4 सितंबर 2020 को केंद्र सरकार ने पबजी समेत कितनी चीनी ऐप्स पर बैन लगाया है? 118। 5 सितंबर 2020 को जी ट्वेंटी के विदेश मंत्रियों की असाधारण बैठक की अध्यक्षता किसने की? सऊदी अरब ने। किसने? सऊदी अरब ने की। 5 सितंबर 2020 को साउथ इंडियन बैंक का एमडी एवं सीईओ किसे बनाया गया? मुरली रामकृष्णन को। मुरली रामकृष्णन। 5 सितंबर 2020 को राज्य के विधानसभा ने राज्य के धरोहर स्थलों की सुरक्षा के लिए एक विधेयक पारित किया। तो किस राज्य के विधानसभा ने राज्य के धरोहर स्थलों की सुरक्षा के लिए एक विधेयक पारित किया? तो ये राज्य है असम विधानसभा। असम विधानसभा यानी कि असम के राज्य की जो विधानसभा है उसके द्वारा। 6 सितंबर 2020 को भारत ने किस देश से अत्याधुनिक A K two zero three, A K दो सौ तीन राइफल भारत में बनाने हेतु एक बड़े समझौते का अंत को अंतिम रूप दिया? रूस। ठीक है, रूस के साथ। 6 सितंबर 2020 को रक्षा मंत्रालय ने पिनाका रॉकेट खरीदने के लिए भारतीय कंपनियों B E M L, T P C L and L N T के साथ कितने रुपये के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए? 2580 करोड़, 2580 करोड़ के रुपये पर हस्ताक्षर किए। 7 सितंबर 2020 को जारी राज्यों और संघ शासित प्रदेशों की कारोबार सुगमता रैंकिंग। ठीक है, तो 2020 की अगर आपसे पूछा जाए कि जो कारोबार सुगमता रैंकिंग में शीर्ष पर कौन रहा? आंध्र प्रदेश रहा। कौन रहा? आंध्र प्रदेश। 7 सितंबर 2020 को टेलीकॉम कंपनी वोडाफोन आइडिया ने अपना नाम बदलकर क्या रखने का ऐलान किया है? तो वी आई, ठीक है, वोडाफोन आइडिया, ये सूक्ष्म, ये शॉर्ट फॉर्म है वी आई वोडाफोन आइडिया। अब 8 सितंबर 2020 को हाइपरसोनिक यान का सफल परीक्षण करने वाला दुनिया का चौथा देश बन गया है भारत। दुनिया का चौथा देश बन गया है भारत, हाइपरसोनिक यान का सफल परीक्षण करने वाला। 8 सितंबर 2020 को संविधान की वकालत करने वाले एवं केरल स्थित इडनीर मठ, तो ये भी याद रखना है कि जो स्वामी केशवानंद भारती थे वो केरल में कौन से मठ के प्रमुख थे? तो इडनीर मठ के प्रमुख थे और इनका निधन हो गया 8 सितंबर 2020 को। 9 सितंबर 2020 को किस बैंक ने अपने 115वें स्थापना दिवस पर signature Vista debit card, signature Visa debit card launch किया है? तो ये बैंक है बैंक ऑफ इंडिया। कौन सा बैंक? बैंक ऑफ इंडिया ने अपने 115वें स्थापना दिवस पर सिग्नेचर वीजा डेबिट कार्ड को लॉन्च किया है। अब देखते हैं 9 सितंबर 2020 को 100 इंटरनेशनल गोल करने वाले दुनिया के दूसरे फुटबॉलर कौन बन गए हैं? तो 100 इंटरनेशनल गोल करने वाले दुनिया के दूसरे जो फुटबॉलर हैं वो बन गए क्रिस्टियानो रोनाल्डो। क्रिस्टियानो रोनाल्डो। 9 सितंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ में पत्रिका गेट का उद्घाटन किया? तो 9 सितंबर 2020 को प्रधानमंत्री जयपुर राजस्थान में पत्रिका गेट का उदाहरण उद्घाटन किया। अब देखिए 10 सितंबर 2020 को फैंटेसी स्पोर्ट्स गेमिंग प्लेटफॉर्मों, ठीक है, फैंटेसी स्पोर्ट्स गेमिंग प्लेटफॉर्म जो प्लेयर्स पोर्ट, प्लेयर्स पोर्ट ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? भुवनेश्वर कुमार व स्मृति मंधाना। भुवनेश्वर कुमार व स्मृति मंधाना। 10 सितंबर 2020 को किस विषय के साथ विश्व आत्महत्या रोक दिवस मनाया गया? तो ये याद रखना है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि 10 सितंबर को कौन सा डे मनाया जाता है, या फिर पूछा जाएगा विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है, बताना होगा 10 सितंबर 2020 की थीम क्या रही है? Working together to prevent suicide, working together to prevent suicide. 10 सितंबर 2020 को भारतीय मूल के किस अंतरिक्ष यात्री के नाम पर अमेरिका में अंतरिक्ष यान का नाम रखा गया है? तो अमेरिका में जो अंतरिक्ष यान का नाम रखा गया है कल्पना चावला के नाम पर रखा गया है। 11 सितंबर 2020 को वुशु वर्ल्ड चैंपियन का खिताब जीत किसने जीता? तो पूनम खत्री ने। किसने जीता? पूनम खत्री ने। 12 सितंबर 2020 को कोविड 19 परीक्षण की सुविधा प्रारंभ करने वाला भारत का सबसे पहला हवाई अड्डा शहर कौन बना? दिल्ली। ये याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कोविड 19 परीक्षण की सुविधा प्रारंभ करने वाला भारत का सबसे पहला हवाई अड्डा दिल्ली बना है। वहीं 12 सितंबर 2020 को किस थीम के साथ दुनिया भर में विश्व प्राथमिक उपचार दिवस मनाया गया? ये पूछा जाएगा विश्व प्राथमिक उपचार दिवस किस दिन मनाया जाता है? 12 सितंबर को मनाया जाता है। 2020 की थीम क्या रही है? First aid saves life, first aid saves life. 12 सितंबर 2020 को कहाँ भारत के सबसे बड़े सुअर पालन परियोजना पिगरी मिशन का शुभारंभ किया गया? तो भारत के सबसे बड़े सुअर पालन परियोजना का शुभारंभ मेघालय में किया गया है। भारत के सबसे बड़े सुअर पालन परियोजना का शुभारंभ मेघालय में किया गया है। 12 सितंबर 2020 को यूनिसेफ के बाल अधिकार अभियान के सेलिब्रिटी एडवोकेट कौन बने हैं? आयुष्मान खुराना। 12 सितंबर 2020 को जारी रिपोर्ट के अनुसार एरो इंडिया 21 का तेरहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो एरो इंडिया 2021 का तेरहवां संस्करण, ये भी पूछा जाएगा कि ये कौन सा संस्करण था, तो तेरहवां संस्करण है, कहाँ आयोजित किया जाएगा? बेंगलुरु में। कहाँ पर? बेंगलुरु में आयोजित किया जाएगा, बेंगलोर में आयोजित किया जाएगा। 13 सितंबर 2020 को पूर्व केंद्रीय मंत्री रघुवंश प्रसाद सिंह का निधन हो गया। वे पहली बार किस लोकसभा के लिए निर्वाचित हुए थे? तो जो रघुवंश प्रसाद सिंह थे वो पहली बार 11वीं लोकसभा 1996 के लिए निर्वाचित हुए थे। 11वीं लोकसभा 1996 के लिए निर्वाचित हुए थे और उनका भी निधन हो गया है। 14 सितंबर 2020 को इमामी लिमिटेड कंपनी, ठीक है, इमामी लिमिटेड कंपनी के हाइजीन रेंज के उत्पादों का ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? इमामी लिमिटेड कंपनी के हाइजीन रेंज उत्पादों का ब्रांड एम्बेसडर बनने वाली है जूही चावला। वहीं पर 14 सितंबर 2020 को दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ डीडीसीए, दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ का नया लोकपाल किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका नया लोकपाल है बदर दुर्रेज।
बदर दुर्रेज अहमद, बदर दुर्रेज अहमद। अब देखते हैं आगे। 14 सितंबर 2020 को सिटी ग्रुप की पहली महिला सीईओ किसे चुना गया? बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी पहला विश्व में हो या फिर इंडिया में हो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो पहली महिला सीईओ सिटी ग्रुप की बनाई गई है जेन फ्रेजर को, जेन फ्रेजर को। 14 सितंबर 2020 को किस राज्य सरकार ने स्वच्छता कर्मचारियों के लिए गरिमा योजना शुरू की है? स्वच्छता कर्मचारियों के लिए गरिमा योजना शुरू करने वाला राज्य है उड़ीसा सरकार। तो योजनाओं से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है, पूछा जाता ही है तो आपको याद रखना है। गरिमा योजना शुरू करने वाला जो राज्य सरकार है उड़ीसा सरकार है, स्वच्छता कर्मचारियों के लिए। 14 सितंबर 2020 को फॉर्मूला वन का टस्कन ग्रैंड प्रिक्स 2020 किसने जीता? लुइस हैमिल्टन ने। किसने जीता? लुइस हैमिल्टन ने टस्कन ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीता। 14 सितंबर 2020 को हुआ था टस्कन ग्रैंड प्रिक्स 2020, किसने जीता? लुइस हैमिल्टन ने। आपसे ये पूछा जाएगा कि लुइस हैमिल्टन किस खेल से संबंधित है, ठीक है, तो इसको आपको याद रखना है फार्मूला वन कार रेसिंग से, ठीक है, फार्मूला वन कार रेसिंग से, और 2020 का Tuscan grand prix Lewis Hamilton के द्वारा जीता गया है। 15 सितंबर 2020 को एशियाई डेवलपमेंट बैंक ने भारत के कंट्री डायरेक्टर के तौर पर किसे नियुक्त किया है? तो भारत के कंट्री डायरेक्टर के रूप में एशियन डेवलपमेंट बैंक ने नियुक्त किया है टेको कोनिसी को। किसको? टेको कोनिसी को। 15 सितंबर 2020 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो इंजीनियर्स डे तथा अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस, इंटरनेशनल, इंटरनेशनल जो लोकतंत्र दिवस मनाया जाता है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय अभियंता दिवस, सॉरी अभियंता दिवस और अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? 15 सितंबर को, याद रखना है 15 सितंबर। 16 सितंबर 2020 को अमेजन अलेक्सा, अलेक्सा को अपनी आवाज़ देने वाला पहले भारतीय सेलिब्रिटी कौन बने? तो अमिताभ बच्चन। अब अमिताभ बच्चन अमेजन अलेक्सा पर अपनी आवाज़ देंगे और पहले सेलिब्रिटी बन गए हैं अमिताभ बच्चन। 16 सितंबर 2020 को यूरोमनी द्वारा, ठीक है, यूरोमनी द्वारा 2020 का लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार किसे दिया गया है? तो आदित्य पुरी को दिया गया है। यूरोमनी द्वारा, यूरोमनी द्वारा 2020 का लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार आदित्य पुरी को दिया गया है, आदित्य पुरी को। 16 से 30 सितंबर 2020 के 20 के बीच कौन स्वच्छता पखवाड़ा दिवस मना रहा है? तो 16 से 30 सितंबर के 2020 के बीच मनाया गया था भारतीय रेलवे के द्वारा स्वच्छता पखवाड़ा दिवस, स्वच्छता पखवाड़ा दिवस। 17 सितंबर 2020 को किस कंपनी ने एसबीआई के साथ मिलकर भारत की पहली संपर्क रहित पेमेंट घड़ी लॉन्च की है? तो टाइटन कंपनी के द्वारा एसबीआई, एसबीआई और टाइटन कंपनी ने मिलकर भारत की पहली कॉन्टैक्टलेस, कॉन्टैक्टलेस पेमेंट घड़ी लॉन्च किया है, पेमेंट वॉच लॉन्च किया है। 17 सितंबर 2020 को 5 स्टार कोविड नाइन्टीन रेटिंग पाने वाला दुनिया का पहला एयरपोर्ट कौन बन गया? तो इटली के रोम में एक एयरपोर्ट है फ्यूमिसिनो एयरपोर्ट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा। 5 स्टार कोविड नाइन्टीन रेटिंग पाने वाला दुनिया का पहला एयरपोर्ट कौन है? इटली के रोम में स्थित फिमिसिनो एयरपोर्ट, फिमिसिनो एयरपोर्ट। 17 सितंबर 2020 को किस विषय के साथ विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया गया? तो आपको याद रखना है विश्व रोगी सुरक्षा दिवस 17 सितंबर को मनाया जाता है। 17 सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया जाता है और 2020 में इसकी थीम रही थी health worker safety a priority for patient safety, ठीक है, health worker safety a priority for patient safety. अब देखते हैं 17 सितंबर 2020 को, 17 सितंबर 2020 को जारी पुरुष फीफा रैंकिंग में भारतीय टीम किस स्थान पर है? तो पर जो भारतीय टीम है एक सौ नौवां स्थान पर, एक सौ नौवां स्थान पर है और प्रथम स्थान पर बेल्जियम है, ठीक है। फीफा रैंकिंग के अनुसार, फीफा रैंकिंग के अनुसार जो पुरुष के फील्ड में दिया जाता है मेंस फीफा रैंकिंग में भारतीय टीम एक सौ नौवां स्थान पर है और प्रथम स्थान पर बेल्जियम है। 17 सितंबर 2020 को कोविड 19 के सभी प्रोटोकॉल लागू करने वाला दुनिया का पहला एयरपोर्ट कौन बन गया? फिर से मैं बात कर रहा हूं इटली के फिमिसिनो एयरपोर्ट, इटली का फिमिसिनो एयरपोर्ट, और इसे ही 5 स्टार कोविड 19 रेटिंग जो ये पाया था, दुनिया का पहला, दुनिया का पहला एयरपोर्ट था कौन? इटली का फिमिसिनो एयरपोर्ट। अब देखिए 18 सितंबर 2020 को पहली बार वैश्विक स्तर पर कौन सा दिवस मनाया गया? बहुत इंपॉर्टेंट, अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस। अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस जो मनाया गया दुनिया में, दुनिया वैश्विक स्तर पर पहली बार मनाया जाने वाला ये दिवस है। 18 सितंबर को मनाया जाएगा अब अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस 2020 को पहली बार मनाया गया। जो विश्व जल निगरानी दिवस होता है किस दिन मनाया जाता है? 18 सितंबर को ही मनाया जाता है। 18 सितंबर को ही मनाया जाता है विश्व जल निगरानी दिवस। और इस बार 2020 में इसकी थीम रही थी सोल्व वाटर, सोल्व वाटर। 18 सितंबर 2020 को संयुक्त राष्ट्र, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा निर्धारित सतत विकास लक्ष्यों से संबंधित सोवरेन बॉन्ड जारी करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया? तो ये बन गया मैक्सिको, ठीक है। अब एक बार फिर से सुन लें, संयुक्त राष्ट्र द्वारा निर्धारित यानी कि यूनाइटेड स्टेट के द्वारा निर्धारित सतत विकास लक्ष्यों से संबंधित सोवरेन बॉन्ड जारी करने वाला दुनिया का पहला देश बनने वाला है मैक्सिको। 18 सितंबर 2020 को जारी वैश्विक स्मार्ट सिटी सूचकांक 2020 में पहले स्थान पर कौन है? तो पहले स्थान पर है सिंगापुर। पहले स्थान पर सिंगापुर है। वैश्विक स्मार्ट सूचकांक यानी कि वैश्विक स्मार्ट इंडेक्स 2020 में पहले स्थान पर रहा था सिंगापुर। वहीं अब देखते हैं 18 सितंबर 2020 को एशिया गेम चेंजर अवार्ड 2020 के लिए किसे चुना गया? एशिया गेम चेंजर अवार्ड 2020 के लिए चुना गया सेफ विकास खन्ना को, सेफ विकास खन्ना को, ठीक है, विकास खन्ना को चुना गया एशिया गेम चेंजर अवार्ड के लिए।
18 सितंबर 2020 को स्मार्ट सिटी इंडेक्स में भारतीय शहरों में कौन शीर्ष स्थान पर रहा? स्मार्ट सिटी इंडेक्स में भारतीय शहरों में हैदराबाद सबसे आगे रहा, हैदराबाद सबसे आगे रहा। उसके बाद विश्व बांस दिवस कब मनाया जाता है? 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाया जाता है 18 दिसंबर को। और आपसे पूछा जाएगा इसका थीम, तो उसके भी आपकी जानकारी होनी चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय तटीय स्वच्छता दिवस कब मनाया जाता है? एक बार फिर से बोल देते हैं, अंतर्राष्ट्रीय तटीय स्वच्छता दिवस, अंतर्राष्ट्रीय तटीय स्वच्छता दिवस 19 सितंबर को मनाया जाता है और 2020 में इसकी थीम रही थी achieving a trace free coast line, achieving a trace free coast line. अब देखते हैं 19 सितंबर 2020 को किस बैंक ने ग्राहक सेवाओं के विस्तार करने के लिए I lead 2.0 system launch किया है? याद रखिएगा, I lead 2.0 system Canara bank के ने इसको लॉन्च किया है, केनरा बैंक ने इसको लॉन्च किया है। 19 सितंबर 2020 को खेले गए आईपीएल 2020 का पहला मैच किस टीम ने जीता? बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा। चेन्नई सुपर किंग्स ने जीता मुंबई इंडियंस को हराकर। तो आईपीएल जो हुआ 2020 में, उसमें पहला मैच जीता चेन्नई सुपर किंग्स ने मुंबई इंडियंस को हराकर। फिर उसके बाद 19 सितंबर 2020 को किस राज्य सरकार ने भारत की सबसे खूबसूरत फिल्म सिटी बनाने का ऐलान किया है? तो भारत की सबसे खूबसूरत फिल्म सिटी बनाने का ऐलान उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। 19 सितंबर 2020 को कहाँ कोरोना काल के दौरान दुनिया का पहला खुशियों का म्यूजियम, ठीक है, खुशियों का म्यूजियम यानी कि हैप्पीनेस म्यूजियम खोला गया है दुनिया का पहला डेनमार्क में। डेनमार्क में दुनिया का पहला हैप्पीनेस म्यूजियम खोला गया है। वहीं 20 सितंबर 2020 को किस भारतीय युवा को यूएन यानी कि यूनाइटेड नेशन की 2020 क्लास ऑफ 17 यंग लीडर्स की सूची में शामिल किया गया है? उदित सिंघल को, उदित सिंघल। 20 सितंबर 2020 को कौन सा देश जिबूती आचार संहिता में पर्यवेक्षक के तौर पर शामिल हुआ? भारत। 20 सितंबर 2020 को जारी फोर्ब्स रैंकिंग के अनुसार सबसे अधिक वेतन पाने वाले फुटबॉल खिलाड़ियों में शीर्ष पर कौन है? Lionel Messi. 20 सितंबर 2020 को सांसदों के वेतन में एक वर्ष के लिए कितने प्रतिशत कटौती करने वाले विधेयक को लोकसभा द्वारा पारित किया गया? तो एक वर्ष के लिए 30% जो है सांसदों का वेतन काटा जाएगा, ठीक है, एक वर्ष में 30% सांसदों का वेतन काटा जाएगा और ये लोकसभा में पारित हो गया है। उसके बाद 21 सितंबर 2020 को 72वें पुरस्कारों के तहत आउटस्टैंडिंग ड्रामा सीरीज पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो आउटस्टैंडिंग ड्रामा सीरीज जो आउटस्टैंडिंग ड्रामा सीरीज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है सक्सेशन को। किसको? सक्सेशन को। याद रखिएगा, सक्सेशन को आउटस्टैंडिंग ड्रामा सीरीज के रूप में स्वीकार पुरस्कार मिला है। अब देखिए आगे, हाँ, 21 सितंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस राज्य में घर तक फाइबर योजना का शुभारंभ किया गया? तो बिहार राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। इस तरह से आपसे पूछा जाएगा कि जो घर तक फाइबर योजना है किस राज्य की योजना है? बिहार की। लेकिन ये बिहार सरकार के द्वारा, मतलब बिहार के गवर्नमेंट के द्वारा, मुख्यमंत्री के द्वारा इसको शुभारंभ नहीं किया गया, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया है। 21 सितंबर 2020 को जारी आंकड़ों के अनुसार 2018 में भारत की शिशु मृत्यु दर, यानी कि जो शिशु मृत्यु दर है वो कितनी हो गई है? तो दो हज़ार बारह, दो हज़ार अठारह के अनुसार, आंकड़ों के अनुसार शिशु मृत्यु दर 32 हो गई है, बत्तीस, थर्टी टू। अब देखिए 21 सितंबर 2020 को बहत्तरवें एमी पुरस्कारों के तहत सबसे ज़्यादा पुरस्कार किसे मिला? तो सिट्स क्रिक को। किसको? सिट्स क्रिक को मिला है बहत्तरवें एमी पुरस्कार के तहत सबसे ज़्यादा पुरस्कार मिला है 21 सितंबर 2020 को सिट्स क्रिक को। अब देखिए 21 सितंबर 2020 को किस विषय के साथ, किस विषय के साथ विश्व अल्जाइमर दिवस मनाया गया? तो विश्व अल्जाइमर दिवस मनाया जाता है 21 सितंबर को। याद रखिएगा, विश्व अल्जाइमर दिवस मनाया जाता है 21 सितंबर को। और 2020 की थीम रही थी लेट्स टॉक अबाउट डेमेंशिया, ठीक है, लेट्स टॉक अबाउट डिमेंशिया। अब देखिए 22 सितंबर 2020 को माउंट एवरेस्ट पर 10 बार चढ़ने वाले नेपाल के किस महान पर्वतारोही का निधन हो गया? तो ये जो, अ, आंग रीता शेरपा थी, आंग रीता शेरपा ये जो माउंट एवरेस्ट पर 10 बार चढ़ी थी और नेपाल की थी और इनका निधन हो गया। 22 सितंबर 2020 टाइम magazine द्वारा जारी 2020 के 100 प्रभावशाली लोगों की सूची में किस भारतीय अभिनेता को शामिल किया गया है? तो आयुष्मान खुराना को 2020 में जो टाइम magazine के द्वारा लिस्ट दी गई थी 100 प्रभावशाली लोगों की, उसमें आयुष्मान खुराना को शामिल किया गया। 23 सितंबर 2020 को चिकित्सा शिक्षा के लिए वर्ष 2020 के आईजी नोबेल पुरस्कार के रूप में किसे चुना गया है? तो आईजी नोबेल पुरस्कार के रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को चुना गया है, ठीक है। अब देखिए वहीं पर देखते हैं 23 सितंबर 2020 को सिल्क प्रौद्योगिकी कंपनी ग्रेट लर्निंग ने किस भारतीय क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ग्रेट लर्निंग जो है एक, क्या बोलते हैं, ग्रेट लर्निंग एक प्लेटफॉर्म है, ठीक है, तो उसका जो ब्रांड एम्बेसडर बने हैं विराट कोहली। आप अगर ग्रेट लर्निंग के वेबसाइट पर जाएंगे तो सबसे पहले आपको दिखेगा विराट कोहली का पिक्चर। तो इसका मतलब है ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? विराट कोहली बने हैं ग्रेट लर्निंग का। अब देखिए जो 23 सितंबर 2020 को, 23 सितंबर 2020 को राफेल की पहली महिला पायलट कौन बनी? तो जो राफेल, अ, विमान है, जो राफेल, अ, फ्लाइट है, ठीक है, जो लड़ाकू विमान है, तो राफेल लड़ाकू विमान की सबसे पहली महिला पायलट बनने वाली है शिवांगी सिंह। और पूछा जाएगा ये कहाँ से है? तो वाराणसी से है। कहाँ से? वाराणसी से हैं। 23 सितंबर 2020 को किस थीम के साथ अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस मनाया जाता है 23 सितंबर को, और इसकी थीम रही थी 2020 में sign languages are for everyone, sign languages are for everyone.
23 सितंबर 2020 को केंद्र सरकार ने स्वचालित मार्ग से रक्षा क्षेत्र में एफडीआई की सीमा को उनचास परसेंट से बढ़ाकर कितना कर दिया है? चौहत्तर परसेंट। कितना? चौहत्तर परसेंट कर दिया है। तेईस सितंबर 2020 को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के कार्यकारी निदेशक का सलाहकार किसे नियुक्त किया गया? सीमांचल दास को। किसे नियुक्त किया गया है? सीमांचल दास को आईएमएफ का कार्यकारी निदेशक का सलाहकार नियुक्त किया गया है। अब हम लोग देखते हैं 24 सितंबर 2020 को भारतीय 24 सितंबर 2020 को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई ने भारत की महिला चयन समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? नीतू डेविड को। किसे नियुक्त किया है? नीतू डेविड को। 24 सितंबर 2020 को भारत ने किस देश के साथ बौद्धिक संपदा सहयोग पर, बौद्धिक संपदा सहयोग पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो जो भारत, भारत और डेनमार्क ने 24 सितंबर 2020 को बौद्धिक संपदा सहयोग पर समझौता पर हस्ताक्षर किया। अब देखिए 24 सितंबर 2020 को केंद्र सरकार ने कितने राज्यों को खुले बाजार से 9,913 करोड़ रुपए के अतिरिक्त कर्ज लेने की मंजूरी दी है। ठीक है, यानी एक बार फिर से बोलते हैं कि जो केंद्र सरकार है वो कितने राज्यों को खुले बाजार से 9,913 करोड़ रुपए के अतिरिक्त कर्ज लेने की मंजूरी दी है? तो पांच राज्यों को। कौन से? भारत सरकार के द्वारा पांच राज्यों को कहा गया है कि आप खुले बाजार से 9,913 के अतिरिक्त कर्ज ले सकते हैं, एडिशनल लोन ले सकते हैं। अब देखिए 24 सितंबर 2020 को एडीबी ने यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने राजस्थान के शहरों के लिए कितने मिलियन डॉलर के ऋण की मंजूरी दी है? 300 मिलियन डॉलर, 300 मिलियन डॉलर। 24 सितंबर 2020 को किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्था, संस्थान ने मौसिक माइक्रो प्रोसेसर विकसित किया है? तो जो मौसिक माइक्रो प्रोसेसर है वो आईआईटी मद्रास के द्वारा विकसित किया गया है। 25 सितंबर 2020 को विश्व स्तर पर कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व स्तर पर विश्व फार्मासिस्ट दिवस मनाया जाता है, 25 सितंबर को मनाया जाता है। ठीक है, 25 सितंबर को मनाया जाता है। 25 सितंबर 2020 को किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन अचोनी योजना की शुरुआत की गई? असम सरकार के द्वारा। 26 सितंबर 2020 को किसने अपना नया ब्रांड अभियान, ठीक है, संपर्क रहित कनेक्शन शुरू किया है? एसबीआई कार्ड के द्वारा एक नया ब्रांड अभियान शुरू हुआ है, संपर्क रहित कनेक्शन। ठीक है, 26 सितंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संयुक्त राष्ट्र महासभा के किस सत्र को ऑनलाइन माध्यम से संबोधित किया? तो 26 सितंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पचहत्तरवें संयुक्त राष्ट्र महासभा के पचहत्तरवें सत्र को ऑनलाइन संबोधित किया। 26 सितंबर 2020 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 26 सितंबर 2020 को या फिर 26 सितंबर को मनाया जाता है परमाणु हथियारों, परमाणु हथियारों के पूर्ण उन्मूलन हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस। परमाणु हथियारों के पूर्ण उन्मूलन हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस 27 सितंबर 2020 को किस थीम के साथ विश्व पर्यटन दिवस मनाया गया? ठीक है, तो विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है, विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है 27 सितंबर को। ठीक है, विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है 27 सितंबर को। और इस बार इसकी थीम क्या रही है? इस बार इसकी थीम रही है tourism and rural development, tourism and rural development. फिर उसके बाद बेटी दिवस, डॉटर्स डे किस दिन मनाया जाता है? 27 सितंबर को ही मनाया जाता है, 27 सितंबर को ही बेटी दिवस मनाया जाता है। 28 सितंबर 2020 को अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की नई न्यायाधीश के रूप में कौन नामित हुई है? अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की नई न्यायाधीश के रूप में नामित होने वाली है Amy Coney, Amy Coney Barrett, Amy Coney Barrett. 28 सितंबर 2020 को पाटा ग्रैंड अवार्ड 2020 किसने जीता? केरल टूरिज्म के द्वारा पाटा ग्रैंड अवार्ड जीता गया। ठीक है, पाटा ग्रैंड अवार्ड 2020 केरल टूरिज्म ने जीता है। अब देखिए 28 सितंबर 2020 को फॉर्मूला वन का रशियन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता? अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले बात किया था, Lewis Hamilton Tuscan Grand Prix जीता था। ठीक है, लेकिन 28 सितंबर 2020 को रशियन ग्रैंड प्रिक्स जीतने वाले थे वाल्टेरी बोटास। ठीक है, वाल्टेरी बोटास। तो यहाँ से आपको प्लेयर का नाम याद रखना है कि वाल्टेरी बोटास किस खेल से संबंधित है। ठीक है, तो ये है formula one, formula one grand prix, जो फार्मूला वन का कार रेसिंग होता है उसके खिलाड़ी हैं। 29 सितंबर 2020 को खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने किसे अपना सलाहकार नियुक्त किया है? सुनील सेठी को। खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने सुनील सेठी को अपना सलाहकार नियुक्त किया है। 29 सितंबर 2020 को डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज 4 को किसने लॉन्च किया? डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज 4 को लॉन्च करने वाले हैं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। 29 सितंबर 2020 को 2020-21 के लता मंगेशकर सम्मान से किसे सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो 29 सितंबर 2020 को लता मंगेशकर सम्मान से उषा मंगेशकर को सम्मानित किया की घोषणा की गई। अब 30 सितंबर 2020 को भारत ने स्वदेशी बूस्टर युक्त किस स्वदेशी क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया? तो जो भारत की एक स्वदेशी बूस्टर युक्त स्वदेशी क्रूज मिसाइल है उसका सफल परीक्षण किया, इसका नाम है ब्रह्मोस, इसका नाम है ब्रह्मोस। और ये 30 सितंबर 2020 को इसका सफल परीक्षण किया गया। 30 सितंबर 2020 को संयुक्त राष्ट्र ने किस अभिनेता को ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड से सम्मानित किया? तो ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड एक्शन अवार्ड दिया गया सोनू सूद को संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन के द्वारा। 30 सितंबर 2020 को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस यानी कि इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे कौन से दिन मनाया जाता है? 30 सितंबर को मनाया जाता है। उसके बाद 30 सितंबर 2020 को महिलाओं को यात्रा में सुरक्षा प्रदान करने के लिए ऑपरेशन मेरी सहेली, ऑपरेशन मेरी सहेली योजना किसके द्वारा शुरू किया गया? दक्षिण पूर्व रेलवे, साउथ ईस्ट रेलवे के द्वारा ऑपरेशन मेरी सहेली को शुरू किया गया। 30 सितंबर 2020 को एस एफ एम एस पर डॉक्यूमेंट एम्बेडिंग फैसिलिटी वाला पहला बैंक कौन बन गया? I D B I. कौन सा? I D B I bank बन गया S F S F.